हेलो एब्रिवन एक्स्टर नॉलेज में आपका स्वागत आज में लाएंगे यूजी सीनर जी आरस से समंदे सिछासाथ प्रक्टिसर्ट सेवन इसका राइट आंसर है नामिक, क्रमिक, अंतराल और अनुपातिक व्याख्या देखते हैं मापन के प्रमुक चार स्थर हैं नामित इस्थर, क्रमित इस्थर, अंतराल मापनी, अनुपातिक मापनी, मापनी के परिसुदता, संगतिता, प्रिक्त संक्रियाओं की दिस्टी सुत्रो तर क्रम इस प्रकार होगा नामित क्रमित अंतराल अनुपातिक इसमें नामित सबसे कम सुद्ध माप देता है और अनुपातिक मापनी मापन का सवधिक मरिमारजित वो परिशुद्ध माप करता है आता इस पस्ट है कि उप्योक्त क्रम में जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे मापन की सुद्धा बढ़ती जाएगे नामित तत क्रमित मापन में किसी प्रकार की गड़तिय संक्रिया संबो नहीं है जबकि अंतराल मापनी के जोड़ वा घटाओ की संक्राई की जा सकती है इसके अलावा अनुपातिक मापनी में जोड़ घटाओ वा गुड़ा भाग जैसे सभी गड़तिय संक्रियाई की जा सकती है इसका राइट आंसर है परिभाशित करना माप, विशलेशन, सुधार, नियंतरण ज्याक्या देखते हैं शिक्स सिगमा एक प्रवध नीती है जिसका प्रमुक कार्वी निर्मार परकिरियाओं में सुधार तुट्टी तो तुट्टियों को दूर करना होता है इसका प्रयोग अनेक प्रवंद छेतु में होने लगा है इसमें यूत DSAIC का विश्तारूप प्रभाशित करना माप, विशलेशन, सुधार, नियंतरण है बथरी नीचे दिये गएं, दोनों सेट में सेट वन चिंतक के पस्चात दर्शन करवान हैं, जबकि सेट टू सिच्छक की भूमिका के प्रति उनके विचार दिस्टी है उनका सही मिलान करना है याख्या देखते हैं दर्शन तरसिछड की भूमिका के बारे में उनके विचार आदर्श वारत अनुकर्णिये आदर्श व्यक्ति याथार्द वारत ग्यान संचरन प्रियोजन वारत समस्या के स्थिति में प्रामर्धाता की भूमिका स्तित्वाद आत्मनुभूती के पचपर प्रतेक छात छात्रा को व्यक्तिकत रूप से सहायता करना Q4 निम्नांकित में से कि सोद का मुख उद्दे समानिकरन निर्माण है जो सिध्धान दुरूपड की और अग्रशर होता है इसका राइट आंसर है प्रियोग जिसमें नियंत्रण एवंचरों का हेर फे सनाहित हो द्याख्या देखते हैं उद्देशों के समानिकरन से तात पर सोद से प्रात परणामों का संपूर्श जीव संख्या पर लागू करना जिससे की निया दर्स का चयान किया जाता है ऐसे सोद जिनके परणामों को समानिकरन कर सिधान निरूपट किया जाना हो ऐसे सोद प्रasnos पर अधारित होने चाहिए तथा उनमें नियंतरने उंचरों का हेर फेर भी सन्याहित होना चाहिए बिना इन विशेस्ताओं में से किसी भी सोत प्रणाम की विश्णता एवं बैदिता उप्युकति नहीं मानी जाएगी कोशन नमबर फाइब वेदान दर्शन के अंसार आत्मा के समीपस्त कोश है प्रते ग्रेक्ती को अपनी आत्मा का साठ छात अन्बर होता है मैं हूँ या ज्यान अलोचना या संसे का विशन नहीं है क्योंकि निशेत करता स्वम आत्मा ही है किन्तु हमारा वेक्ती निस्ट जीव आत्मा शुद्ध आत्म बल नहीं है इसका राइट आंसर है आवसक्ता पढ़ने पर तथो तथो तथा जानकारी को पुना प्रस्तोत करपाने समन्दी निपोड़ता प्याख्या देखते हैं आवसक्ता पढ़ने पर तथो तथा जानकारी को पुना प्रस्तोत करपाने समन्दी निपोड़ता अधिगम के निम्निस्तरिया सेड़ी से समन्देते क्योंकि इस प्रकार का अधिगम रटन प्राणाली पर अधारित होता है इस्तरों के अधार पर मनोविग्यान को ने तीन प्रकार का अधिगम लेग किया है इस्मृति इस्तर, बोधिस्तर और क्रियात्मक्या मनोचालक इस्तर है इस्मृति इस्तर अधिगम का सबसे निम्निस्तरियों होता है या रटने पर अधारित होता है और बोधिस्तर का समझ पर अधायुत होता है तथा मनुचालक स्था चिंतन पर अधायुत और यहां अधिकम का सर्वोच स्थर होता है Q7 निम लिखीत में से किस अनुक्रम द्वारा भारत ने सैठ्षिडिक प्रधागी की विकास का सही करम प्रतिवंधित होता है इसका राइट आंसर है सर्वसाधन, द्रश्यशाधन, स्रवद्रश्यशाधन, ICT, समर्धित साधन व्याखे रिखते हैं सैठ्षिक प्रधागी की विज्ञान तथा मनुविज्ञान के सिध्धानतों वा विसकारों का सिच्छा के शेत में बढ़ावा देता है सैठ्षिक प्रधागी की के प्रयोग से सिच्छा के छेत में एक नवीन प्रांती आई है आज कल की सिच्छा में साच्छिक प्रधोगी का महत इतना बढ़ गया है कि जिस देश की सिच्छा में जितना अधिक इसका प्रयोग किया राता है उस देश की सिच्छा उतने ही विक्षित मानी जाती है भायत में इसका विकाल धीरे-धीरे हुआ, इसका सही क्रम इस प्रकार है, श्रवशादन, दर्श शादन, स्रवदर्श शादन, ICT, समर्थित साधन कोशन नमबर एटनिम लिफित में से, कौन सा सोध अभीकल्ब व्यक्तियों, आत्मकथाओं और व्यक्तिकत बाचीत चर्चाओं से प्राप्त प्रदक्तों का प्योग करता है इसका राइट आंसर है, अधिकारिक सिध्धान अभीकल्ब ग्याख्या देखते हैं, एक ऐसा सोध अभीकल्ब जिसने व्यक्तियों, आत्मकथाओं व्यक्तिकत बाचीत चर्चाओं से प्राप्त प्रदक्तों का प्योग किया जाता है व्यक्तिय अभीकल्ब केस स्टडी में था होट कहलाता या एक कल्वेथी है और गुरात्मक सोध का एक प्रमुग प्रकार व्यक्तिय अधियन में किसी एक व्यक्ति संस्था परिवार या किसी इकाई विश्यस अध्यन किया जाता है इस वो तवी कल्प में वेक्तियों से सूचना ली जाती है उनकी आत्म कताओं का अध्यन किया जाता है समंधित इकाईयों से वेक्तिगत बातचीत किया जाना है इस प्रकास सूचनाओं का विशलेशन का परणाम तक पहुचा जा सकता है प्रकारियों सुधार की जाता है किसी प्रकारिया में सुधार के लिए सबसे पहले योजना बनाई जाते है कि किन बेंदोयों पर सुधार की जरूरत है फिर योजना की अनुरू बदलाओ प्रिकार किया जाता थाथ बदलाओ का निर्मार किया जाता प्रत्रत प्रस्चात योजना की जाची जाती है कि कहीं कोई टुटी रह तो नहीं गई है इसके प्रस्चात उस नौ निर्मित योजना को लागो किया जाता है Q10. किसी सोध अध्यान में जहां एक परवर्थी चर्व जो प्रत्यच रूप से गोचर ना हो परन्तु जिसका प्रभाव आश्रित परिवर्थी चर्व पर उपलच्छित होता हो को निम्रिखी संग्या दी जाती है इसका राइट आंसर है मध्यवर्थी परिवर्थी चर्व व्याख्या देखते हैं किसी सोध जहां ऐसा चर्व परिवर्थी जो प्रत्यच रूप से गोचर ना हो परन्तु जिसका प्रभाव आश्रित चर्व पर उपलच्छित होता हो जिसे उसे मध्यवर्थी परिवर्थी चर कहते हैं कभी कभी सोथ करता दो चरों के मद समंधों की व्याख्या के लिए किसी तीसरे चर का प्रयोग सन्यूजर कड़ी के रूप में करता है उसे मद्ध वर्ती चर से जाना जाता है कोशन नमबर 11 सजनात्मक प्रकरिया में प्रतिभागिता सर्वोच होती है इसका राइट आंसर है नए आदर्शों के उद्भावक होनी में व्याख्या देखते हैं सजनात्मक मानो योगताओं का एक महत्पूर्चर है सजनात्मकता का समंद्ध प्रमुक रूप से मौलिकता या नवीनता से होता है अता नए आदर्शों के उद्भावक होने में सजनात्मक प्रतिभागता सर्वोच होती है क्वेशन नमबर थर्टिन ग्यान और यथार्टा के बीच की अनुरूपता में निमलिकित में से क्या नहीत होता है इसका राइट आंसर है सजनात्मक प्रकरिया व्याख्या देखते हैं ग्यान और यथार्टा के बीच की अनुरूपता में सजनात्मक प्रकरिया नहीत होती इसका राइट आंसर है व्यापक और व्रहत व्याख्या देखते हैं ग्यान और या थारता के बीच की अनरूपता में सजनात्मक प्रकरिया नहित होती है थैंक्स फॉर वाचिंग माई चैनल